हाय गाइस, सीबीएसई ने 2025 board exams के लिए जो फॉर्म होता है CBSE Private के लिए वो रिलीज कर दिया है। इसमें compartment Improvement, Failure और एडिशनल सब्जेक्ट्स में अप्लाई करने वाले स्टूडेंट जो है फॉर्म ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। एंड फॉर्म सबमिट करने के बाद से एक कंफर्मेशन पेज आता है, उसकी बेसिस पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करके एग्जाम्स में अपीयर हो सकते हैं। तो इसके बारे में हम लोग स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं कि क्या क्या नोटिस में लिखा हुआ है एंड फॉर्म कब से आपका लिंक एक्टिव हो जाएगा। तो ऑलरेडी जो है सीबीएसई ने ये नोटिफिकेशन आज रिलीज कर दिया एंड इसमें जो है जो भी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ ये ऑलरेडी आप लोगों को एक्सप्लेन किया हुआ था। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे सीबीएसई ट्वेल्थ ऑफ सितंबर 2024 से जो फॉर्म फिलिंग है वो डेट से स्टार्ट कर दिया, बट एक्चुअल लिंक एक्टिवेट होने वाला है वो एटीन्थ ऑफ सितंबर से होगा, वो आगे मैं बताऊंगा। कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कैटेगरीज किसके किसके लिए है, वो है एसेंशियल रिपीट में जो है स्टूडेंट्स जो 2024 का board exam देते हैं और एसेंशियल रिपीट आ गया था। और अगर आपने 2024 में board exam दिया था और उसमें आपको compartment लग गया है तो भी आप अपीयर हो सकते हो। अगर आपने compartment का compartment दिया, फर्स्ट चांस ऑफ compartment दिया, उसमें भी आपको compartment लग गया तो भी आप अपीयर हो सकते हो। अगर आपका 2019 से लेकर 2023 के बीच में एसेंशियल रिपीट लग गया था तो भी आप सीबीएसई से board exam दे सकते हो। अगर आप 2024 के स्टूडेंट्स हो और आप चाहते हो अपने मार्क्स को इंप्रूव करना फॉर जेईई मेंस या किसी और पर्पस के लिए, लेट्स से बिट्स के लिए 75% से ज़्यादा चाहिए, then you can apply for improvement exams in one और मोर सब्जेक्ट। और एडिशनल सब्जेक्ट्स में आप अप्लाई कर सकते हो इनकेस 2023 और 2024 के स्टूडेंट्स हो और पास आउट हो तो एडिशनल स्टूडेंट सब्जेक्ट्स में वही अप्लाई कर सकते हैं जो ऑलरेडी पास आउट है, ठीक है। और यहाँ पे वो सब्जेक्ट्स आप चूज कर सकते हैं जो पहले आपके सब्जेक्ट लिस्ट में नहीं था, इवन दो अगर था और उसमें फेल थे तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लेट्स से 6 सब्जेक्ट वाला कंडीशंस में अगर फेल थे तब जो एडिशनल सब्जेक्ट्स में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये सारा चीज़ें ऑलरेडी जो है इस करिकुलम में मेंशन्ड है, ये सारा कुछ मैं वन बाय वन समझा देता हूँ कि कितनी फीस रहेगी, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहेगा, क्या क्या डिटेल्स आपको ध्यान रखना है, ये सारा कुछ इस वीडियो में एक्सप्लेन्ड है, ठीक है। तो ध्यान से ये सारी चीज़ें समझना। जो भी फॉर्म्स है वो सारा का सारा ऑनलाइन मोड में अवेलेबल है, ऑफलाइन मोड में कुछ भी नहीं होना है। लास्ट डेट से पहले कैसे भी करके एक्सेप्ट करना है, उसके बाद से फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा। इससे पहले कैसे भी करके फिल कर लेना। और फॉर्म फिल करने से पहले स्टेप बाय स्टेप वीडियो हम लोग शेयर करते हैं, वो जरूर देख लेना कि कैसे फॉर्म फिल होता है। अदरवाइज आपने गलत फॉर्म फिल कर दिया तो वो कोई करेक्शन डेट इसमें नहीं आता, इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर एक पहली बार चैनल पर आए तो मेक श्योर कि आपने सब्सक्राइब करके रख लेना, क्योंकि वो स्टेप बाय स्टेप वीडियोस आए तो आपको मिस ना हो। और साथ में जो भी लिंक आएगा तो हम लोग Telegram चैनल पर आपको शेयर कर देंगे, तो अगर आप Telegram चैनल यूज़ करते हैं तो लाइक वहाँ से लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, जिससे कि हम लोग वहाँ पे आपको शेयर कर सकें। एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि सबमिशन करने से पहले जो है जो भी डिटेल्स आपको है ऑटो जनरेटेड कुछ चीज़ें सेलेक्ट करने पड़ते हैं, वो चीज़ें बहुत ही ध्यान से करना है। जो आपको खुद के तरफ से देना है डिटेल्स वो भी अच्छे से सबमिट करना है। Student of 2023 and before will need to submit their details like roll number, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी फिल आउट करना पड़ता है, तभी जाके डिटेल्स निकल के आता है। तो ये सारा चीज़ समझना है आपको। The examination centre will be allotted as per the choice of the city. जिस सिटी में भी आप एग्जाम देना चाहते हैं उसके बेसिस पे आपको एग्जाम सेंटर एलोकेट कर दिया जाता है। लेट्स से पहले किसी और स्टेट से आपने एग्जाम दिया था, आप किसी और स्टेट से एग्जाम देना चाहते हो तो you can select that one, ठीक है, वो हो सकता है। कई बार ये भी देखा जाता है कि बच्चे जो है फॉर्म तो फिल कर देते हैं लेकिन फीस पे नहीं करते, तो इस केस में भी आपका जो है फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता है। सारे जो फॉर्म है वो जो है ऑनलाइन सबमिट करना पड़ता है विद ऑल द डॉक्यूमेंट जो नीडेड है, लाइक आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर्स, ठीक है। एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना है, candidates are advise to fill their forms themselves. खुद से फॉर्म फिल करने के लिए एडवाइस किया जाता है, या बेसिक डिटेल्स जो है बहुत ही करेक्टली फिल करना चाहिए। सब चीज़ें देखने के बाद से फिल करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। No excuse that the cyber cafe has committed the mistake, मतलब अगर साइबर कैफे ने कोई मिस्टेक्स कमिट कर देता है तो इसका कोई एक्सक्यूज सीबीएसई एक्सेप्ट नहीं करता है, will be accepted and the applications will be dealt with as per the rule. तो ये बहाने नहीं चलते यहाँ पे कि आपका जो है फॉर्म गलत हो गया इस वजह से हो गया तो उस केस में कुछ रहेगा। और एक और चीज़ का रहेगा ध्यान रखना है कि जो ऑनलाइन फॉर्म्स है ये केवल ऑनलाइन है, आपको सीबीएसई के ऑफलाइन मोड्स में कुछ भी सबमिट नहीं करने होते, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गया है। अब एक बार आपको ये चीज़ समझना है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो ये सब एक बार आप लोग पढ़ लेना। ऑलरेडी आप लोग को पता है कि जो स्टूडेंट्स फेल्ड है, compartment है, Improvement है, ये सब चीज़ों के लिए रहेगा, ठीक है। यहाँ पे Improvement ऑफ परफॉर्मेंस में आप देखोगे तो only such students have passed the examination of the board in 2023। ये गलती से 2023 लिखा है, 2024 के स्टूडेंट्स के लिए केवल अलाउड है Improvement एग्जाम्स। तो कोई भी स्टूडेंट 2023 में पास आउट है और आप सोचो कि Improvement के फॉर्म खुलेंगे आपके लिए, तो वो होने वाला नहीं है, ठीक है। एंड इसी बेसिस पे यहाँ पे 2024 में आंसर है। सिमिलर वे में अगर आपका सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया था और सप्लीमेंट्री लग गया है वापस से, तो compartment पर आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप सप्लीमेंट्री एग्जाम पास आउट है, compartment पास कर लिया था तो और Improvement करना चाहते हो तो Improvement में अप्लाई कर सकते हो। एक और चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आपका compartment लग गया था एंड आप चाहते हैं सारे सब्जेक्ट से अप्लाई करना, तो आपके लिए जो है एसेंशियल रिपीट वाला कैटेगरी रहता है, उसमें आपको अप्लाई करना है, ठीक है। और अगर आपने जो है सफलता या फोकस बैच ज्वाइन कर रखा है तो आपका फॉर्म हम खुद फिल करेंगे, तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। जैसे ही आपका कॉल आएगा आपको, उसके बाद से आपका फॉर्म फिल होगा, तो खुद से कुछ ट्राई आउट नहीं करना तब तक, ठीक है। जस्ट आप वेट फॉर योर टर्न, उसके बाद से हम लोग फिल कर देते हैं। और आप चाहते हो कि हम लोग आपका फॉर्म फिल करें, आपका सपोर्ट करें, तो आप जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से फोकस और सफलता बैच ज्वाइन कर सकते हो। उसमें बहुत सारी चीज़ें आप लोग को प्रोवाइड होता है, आपका एडमिट कार्ड तक का सपोर्ट रहता है। अगर Improvement आपका होता है तो उस केस में हम लोग जोशा का काउंसलिंग तक सपोर्ट कर रहे थे। ये नोट आपको ध्यान रखना है, student applying for improvement of performance can not apply for appearing in additional subject and vice versa. अगर आप एडिशनल में अप्लाई करते हो तो Improvement में नहीं जा सकते, Improvement में अप्लाई करते हो तो एडिशनल में नहीं आ सकते। ये सब चीज़ें आराम से आपको पता है।
Only those students who have been declared pass, जो पास हो चुके हैं वही Improvement या एडिशनल में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें आप लोगों को पता है। एंड now कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस है, ये सब सम-, समझो। केवल एक ही फॉर्म आप कोई भी अप्लाई कर सकते हो, या तो Failure या Compartment, या आप Improvement डाल सकते हो या एडिशनल डाल सकते हो, जिसमें भी आपकी एलिजिबिलिटी बनती है। सिलेबस करंट सिलेबस के हिसाब से होगा, सब्जेक्ट चॉइस करने के लिए नहीं मिलता, ये सब ऑटो जनरेटेड होता है। और ये चीज़ें ध्यान रखना, जो सब्जेक्ट कोड रहता है लैंग्वेज सब्जेक्ट्स के लिए, अगर आप एडिशनल सब्जेक्ट में अप्लाई करते हो तो सब्जेक्ट कोड के हिसाब से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। सभी स्टूडेंट्स को न्यू रोल नंबर मिलता है इसमें, कोई भी पुराने रोल नंबर के बेसिस पे एग्जाम्स नहीं कंडक्ट होते हैं। एग्जाम सेंटर्स जहाँ पे भी आप चूज़ करते हो, जिस भी सिटी में, वहाँ पे CBSE एलोकेट करता है। आप एग्जैक्ट स्कूल सेलेक्ट नहीं कर पाते हो। आपको पोस्टल एड्रेस करेक्ट देना पड़ता है, जैसे कि आपके घर पे CBSE मार्कशीट को भेज पाए। जो आपका फोटो और सिग्नेचर्स अपलोड करने पड़ते हैं वो 40 के बी से नीचे होना चाहिए, और फोटो की जगह पे फोटो अपलोड करना चाहिए, सिग्नेचर की जगह पे सिग्नेचर। बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग तरह की गलतियां करते हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इन सब चीज़ों से बचना आपको है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो फोटोग्राफ्स यहाँ होना चाहिए, तो यहाँ पे सिग्नेचर अपलोडेड है। जहाँ पे फोटो होना चाहिए वहाँ पे साइन, एंड जहाँ पे साइन होना चाहिए वहाँ पे फोटो अपलोडेड है। ये गलतियाँ बहुत सारे बच्चे करते हैं, आपको नहीं करना है। सेल्फी टाइप का फोटोज नहीं डालना, जैसे बताया गया है एकदम परफेक्ट जो है प्रोफेशनल फोटोज डालना है, और साइन जो है क्रॉप करके अच्छे से डालना होता है, ठीक है। एक और चीज़ का ध्यान देना, आपका जो Compartment में अप्लाई करना है तो आप Compartment कैटेगरी ही चूज करना, Failure में अप्लाई करना है तो Failure, ऐसा नहीं करना है कि गलती से आपने Failure में अप्लाई कर दिया और आपका अप्लाई करना था Compartment. ऐसे बहुत सारे गलतियाँ बच्चे कर जाते हैं और ये सब चीज़ें ठीक करेक्ट नहीं होता, तो ध्यान से करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो सिग्नेचर के यहाँ पे एक स्टूडेंट ने मार्कशीट ही पूरी अपलोड कर दी, तो इस तरीके की गलतियाँ नहीं करना। लेकिन फोटोग्राफ्स तो ऐसे ही रहेगा, ऐसे आप अपने स्कूल ड्रेस में अगर लास्ट टाइम का है तो वो अपलोड कर सकते हो, या आप एक फॉर्मल ड्रेस पहन के एक फ़ोटो शूट करा के एंड then उसे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। कोई भी फॉर्म अगर आपने गलती से फिल कर दिया और आप सोचोगे कि कैंसिल हो जाए तो कैंसिल नहीं होता। अगर आप फॉर्म फिलिंग सपोर्ट केवल चाहते हो कि हम लोग आपका फॉर्म फिल करें, तो एक लिंक डिस्क्रिप्शन में है अल्टीमेट सपोर्ट का, फॉर्म फिलिंग सपोर्ट, उसमें आपको जो कॉस्ट आता है 299 केवल आता है, उससे आप एक बार चेक कर सकते हो, ठीक है। सारा कुछ ऑलरेडी हमने बता दिया। यहाँ से फोकस बैच ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें आपका नाम, ईमेल और फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर वो होना चाहिए जो व्हाट्सएप पे हो, एंड आपका यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करना है, क्लास कौन सा रहेगा आपका, टेंथ या ट्वेल्थ। जैसे ही आप ये डिटेल्स फिल करते हो और पे करते हो तो उसके बाद से आपको व्हाट्सएप ग्रुप में डायरेक्टली ऐड कर दिया जाता है, एंड then उसके बाद से हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं सारे चीज़ों के लिए। सिमिलर वे में आप Safalta बैच के लिए ज्वाइन कर सकते हो, या जो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो वो आपके लिए वैलिड है या नहीं है। ये सब चीज़ें रहेगा। एंड then एक चीज़ और ध्यान रखना, एक बार गलती हो जाती है ना तो करेक्ट नहीं होता है। और आप लोग अब ये ज्वाइन करते हो तो ऐसा नहीं है कि आपको फॉर्म फिर खुद से करना है, वो हम लोग करते हैं, एक्सपर्ट्स यहाँ पे रहते हैं, वो आपका फॉर्म आपको दिखा के सब कुछ सही से करते हैं जहाँ पे जो ज़रूरत होती है। काउंसलिंग की ज़रूरत पड़ती है तो काउंसलिंग भी करते हैं हम लोग, आपके किस सब्जेक्ट में करना चाहिए, कितने सब्जेक्ट्स का करना चाहिए Improvement, या Failure का फॉर्म आपको अप्लाई करना है, या इसमें स्टडी नोट्स वगैरह सारा कुछ हम लोग प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। अब ये ऐसा लग रहा होगा कि आपको चार्जेस क्यों पे करना है, फॉर्म तो खुद से ही फिल हो जाएगा, बट वही गलत अगर हो जाता है तो मतलब उसे सुधार नहीं जा सकता। और ये जो है पूरे साल का सपोर्ट है, तो लाइक अगर एक तरीके से देखो तो महीने का आपको पचास रुपये भी नहीं लग रहा है, ठीक है। तो आई होप सो कि आप समझोगे कि कैस क्या आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। और दिन का तो देखो तो दस रुपये भी नहीं, दो चार रुपये आपके लगेंगे ऐसे। तो इससे आपका अगर स्कूलों में इतने ज़्यादा फीस पे कर देते हो और जहाँ से आप लोगों को ज़्यादा बेनिफिट नहीं हो पाता है, तो आप लोग का जो है प्रॉपर गाइडेंस हम लोग सारा कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं। You can check it out, ये आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है। But step by step form का हम लोग वीडियो एक रिलीज करते हैं, वो देखने के बाद ही आपको फॉर्म फिल करना है, अदरवाइज नहीं करना। और फॉर्म का जो डेट है ना वो जो है एक मंथ के अंतराल करेगा, पूरा एक मंथ रहेगा उसमें, तो आप उसमें आराम से फिल कर सकते हो। एटीन्थ ऑफ सितंबर से लेकर सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, तो वो देखना है, ठीक है। एडमिट कार्ड जो है वो ऑनलाइन अवेलेबल हो जाते हैं, आपको डाउनलोड करना होता है। ओरिजिनल मार्कशीट आपके घर पे आ जाता है, घर के एड्रेस पे। CBSE Private जो स्टूडेंट्स दिल्ली से अपेयर हो रहे हैं उनका एडमिट कार्ड तो ऑनलाइन रहेगा, बट जो मार्कशीट होता है वो आपके एग्जाम सेंटर पर रहता है, तो वहाँ से मिल जाएगा। ये तो बीच में हम लोग अपडेट करेंगे आपको, ठीक है। क्या क्या कैटेगरीज अवेलेबल है, एसेंशियल रिपीट, Compartment Improvement और एडिशनल सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है, यहाँ पे मैंशनड है। तो एडिशनल सब्जेक्ट्स में क्या होता है, केवल थ्योरी एग्जामिनेशन होते हैं, थ्योरी सब्जेक्ट्स ही अवेलेबल होते हैं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं होता। लेट्स से बायोलॉजी नहीं ले सकते, केमिस्ट्री फिजिक्स नहीं ले सकते, ठीक है। और ये पेपर जो है टोटल जो है होता तो एग्जाम एट्टी नंबर का है, बट प्रो राटा बेसिस पे कंप्यूटर जनरेशन के हिसाब से सौ नंबर में चेंज कर दिया जाता है, ठीक है। और असेसमेंट के कंपोनेंट अलग कर दिया जाता है क्योंकि इसमें असेसमेंट नहीं होता। और यहाँ पे ध्यान देना, द प्रैक्टिकल इंटरनल असेसमेंट और marks scored by the student will be carry forward. Carry forward हो सकता है या pro rata marks will be given. तो प्रो राटा मार्क्स गिवन होते हैं उन स्टूडेंट्स को जो पिछले दो साल से पहले board exam देते हैं या प्रैक्टिकल में फेल हो गए थे, उन सब स्टूडेंट्स को। या ये भी हो सकता है कि practical exams will be conducted again as per the applicable provisions. Practical exams वापस भी कराए जा सकते हैं जिनके एब्सेंट थे प्रैक्टिकल में। तो most of the student like improvement में जो भी स्टूडेंट्स हैं सबके मार्क्स कैरी फॉरवर्ड होंगे। अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में फेल थे, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में फेल थे, तो आपके मार्क्स कैरी फॉरवर्ड होंगे। लेकिन प्रो राटा बेसिस पर उनके होते हैं जो स्टूडेंट ने प्रैक्टिकल एग्जाम्स पहले नहीं दिया था या इंटरनल असेसमेंट नहीं दिया था, लेट्स से टू थाउजेंड नाइनटीन में इंटरनल असेसमेंट नहीं होता था, तो उस केसेस में आपको प्रो राटा बेसिस पे मार्क्स मिलते हैं।
डिटेल ऑफ कैंडिडेट्स, जो भी स्टूडेंट्स के कैंडिडेट्स होते हैं, ये सब ऑटो जनरेटेड ही होता है, ठीक है। जैसे आप फॉर्म अप्लाई करते हो तो कोई भी चीज़, एक चीज़ का ध्यान रखना, किसी भी तरीके की गलती नहीं करना है। CBSE आप लोगों को पहले से ही रिकमेंड करता है। अब एक चीज़ का ध्यान रखना, फोटो कुछ इस तरीके से रहना चाहिए। एक बार इसकी गाइडलाइंस पढ़ लेना, ये हमने Telegram पे भेजा था नोटिफिकेशन, वहाँ से देख के। ये आपका फीस स्ट्रक्चर है। तो अगर आप जो है इंडिया से हैं तो आपके ऑलमोस्ट आप में से इंडिया के ही होंगे, तो पंद्रह सौ रुपये पाँच सब्जेक्ट्स की फीस लगते हैं। एक सब्जेक्ट का थ्री हंड्रेड लगेगा, और अगर आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स उसमें है तो उसके लिए वन फिफ्टी देना पड़ेगा, इवन दो प्रैक्टिकल के मार्क्स कैरी फॉरवर्ड कराने के लिए। जो फॉर्म का डेट है वो अट्ठारह सितंबर को लिंक एक्टिव होगा और सोलह अक्टूबर तक जाएगा। मैं रिकमेंड करूंगा कि जो स्टेप बाय स्टेप हम लोग वीडियो शूट करके आपको देते हैं फॉर्म फिलिंग का, वो देखना है। उसके बाद से Comment पढ़ने हैं कि किसने क्या तरह की गलतियां कर रहे हैं, देन आप उससे सीखोगे कि क्या चीज़ें नहीं करना, फिर आपको फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है। अगर आप इस अंतराल में नहीं कर पाते हो तो आपको लेट फीस के साथ ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर तक करने को मिलता है। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इधर भी एक मिस्टेक है, तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री नहीं है, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। सिमिलर वे में ऊपर आपने देखा कि केवल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के Improvement स्टूडेंट्स ही Improvement दे सकते हैं, वो भी गलत है, वो केवल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के स्टूडेंट्स Improvement exam दे सकते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे जो है वो हुआ था, जब लेट आप एप्लीकेशन फिल करते हो तो आपको दो हज़ार एक्स्ट्रा देना पड़ता है। इनकेस अगर आप फॉरेन कंट्रीज से आते हैं, एशियन कंट्रीज में है आपका स्कूल, अगर आप अरब से हैं, बहरीन से हैं, दुबई से हैं, उनके CBSE स्कूलों में हैं, तो आपको ten thousand for five subject देना पड़ता है और दो हज़ार पर सब्जेक्ट देना पड़ेगा, ठीक है। नेपाल से तो five thousand and similarly one one thousand per subject. तो ये सारा डिटेल्स रखना है एंड इसके हिसाब से आपको अपने आप को प्रिपेयर रखना है। फीस पेमेंट का मोड वहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल रहता है, तो वो आपको देख लेना है, ठीक है। तो ये जो है डेट्स जो भी दिया जा रहा है, अगर कोई स्टूडेंट्स ये वीडियो नहीं देख पा रहे और आपको लगता है कि उनको Improvement वगैरह करना था, आपके दोस्त थे, तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कर देना सो that कि वो समझ पाएँ। और जो फॉर्म फिलिंग सपोर्ट्स हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, that is not costing you much, but वो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं, आपको सेव कर सकते हैं किसी भी गलती से ना करने का, और पूरे साल का गाइडेंस भी रहता है और आपके लिए एक हम इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, सभी स्टूडेंट्स वहाँ पे अवेलेबल रहते हैं, तो वो आपके लिए एक एडेड बेनिफिट रहता है। You can check it out, वो भी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। होपिंग that आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.